Hello guys and welcome back to my channel Anupriya. Guys आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक ऐसी हेयर रेमेडी जिसे यूज़ करने के बाद में आपके जो बाल है, अब बारिश का सीज़न आ गया है एंड इसमें जो बाल है बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं। सो गाइस जो मेरी जो रेमेडी है उसे यूज़ करने के बाद में आपके बाल बारिश में तो क्या आप किसी भी सीज़न में नहीं झड़ेंगे। सो गाइस इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की ये जो रेमेडी है वो खासकर उन लोगों के लिए है जिनके बाल बहुत समय से झड़ रहे हैं, पतले बाल हैं, लंबाई नहीं बढ़ रही है बालों की। सो ये रेमेडी को यूज़ करने के बाद आपके बालों की ये सारी प्रॉब्लम रिमूव होने वाली है। सो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की इस रेमेडी को। इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है ऑनियन यानी प्याज। सो, सबसे पहले मैं ऑनियंस को कट कर लूँगी, यानी एक बाउल में प्याज को मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। बहुत सी बार ऐसा होता है कि जब हम किसी के लंबे बालों को देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि काश हमारे बाल भी ऐसे होते। लेकिन गाइस इस रेमेडी को ट्राई करने के बाद में आपको कभी भी ये सोचना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी हेयर ग्रोथ को डबल स्पीड से बढ़ाएगा और आपके जो हेयर्स हैं बिल्कुल भी झड़ने बंद हो जाएंगे और जो आपकी हेयर है उसमें एक शाइनर आएंगे, आपके हेयर स्मूदर बनेंगे इस रेमेडी को ट्राई करने के बाद में। सो मैं इसे कट कर लूँगी एंड मिक्सी में इसे पीस लूँगी। सो आप देख सकते हैं इसको मैंने पीस लिया है। अब मैं इसका जूस एक बाउल में कंटेन कर लूँगी। तो जूस निकालने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक स्टेनर। स्टेनर आपको घर पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा, यानी छलनी जिससे हम चाय वगैरह छानते हैं वह छलनी लेनी है हमें एंड एक बाउल ले लेना है। सारे पेस्ट को हमें इस छलनी में पहले ऐड कर देना है। सारा पेस्ट हम निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। अब मैं इसे इस तरीके से प्रेस करूँगी एंड then मैं इसका जूस निकाल लूँगी, कंटेन कर लूँगी एक कंटेनर में। ये जो ऑनियन का जूस है ये हमारे हेयर को ग्रोथ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और हमारी जो हेयर ग्रोथ रुकी हुई है उससे भी ये बहुत ही जल्दी से रीग्रो करेगा। हमारे जो बाल हैं बिल्कुल ही झड़ गए हैं, ये उन्हें झड़ने से भी रोकेगा, हमारे बालों को ये एक नेचुरल शाइन देगा। सो गाइस मैंने इसका जूस निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका जो वाइट कलर का जूस आपको दिख रहा है, ये प्याज का जूस है एंड इसे अब आपको अपने हेयर्स में अप्लाई करना है। लेकिन उससे पहले हमें जो मेन इंग्रेडिएंट्स है जो इसमें ऐड करने हैं वो मैं इसमें ऐड कर लूँगी। तो चलिए हम ऐड कर लेते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक विटामिन ई की कैप्सूल। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल हो जाएगी ट्वेंटी टू थर्टी रुपीज़ में। सो, मैं एक कैप्सूल ले रही हूँ एंड मैं इस मिक्सचर में ऐड करूँगी इसे। गाइस, इससे हमारी जो हेयर ग्रोथ है और भी ज़्यादा डबल हो जाएगी और साथ ही साथ ये हमारे हेयर्स को स्मूदर एंड शाइनर भी बनाएगा। सो, मैं इसमें इसे ऐड कर लेती हूँ। अब आपको कोई भी खाली स्प्रे बोतल ले लेनी है, ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगी। अब हमें जो प्याज का ये जो पानी है, इस पूरे मिक्सचर को हमें एक स्प्रे बोतल में ट्रांसफ़र कर लेना है। आप ये स्प्रे बोतल मार्केट से बाय कर सकते हैं, ये इजीली अवेलेबल हो जाएगी। छोटी या बड़ी आपकी साइज़ के हिसाब से आप इसे ले सकते हैं। सो मैं इसमें डाल लूँगी। सो गाइस, हमारा ये जो प्याज का पानी वो बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं इसे ढक्कन लगाने के बाद अच्छे से शेक कर लूँगी ताकि जो हमने इसमें विटामिन ई ऑयल डाला है वो अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सेंटर की जो मांग होती है वो निकाल लेना है एंड पीछे से भी आपको दो भाग कर देने हैं अपने बालों के इस तरीके से। और अपने बालों को अच्छे से आप सुलझा लें कॉम की हेल्प से। आप इसे अपने हेयर्स में कॉम कर लीजिए अच्छी तरीके से। तो गाइस, सबसे पहले अपनी स्प्रे बोतल लेनी है आपको एंड आपको अपने नाखून की हेल्प से या फिर अपने फिंगर की हेल्प से इस तरीके से अपने बालों में गैप करना है एंड then आपको स्प्रे करना है। इस तरीके से अगर आप स्प्रे करेंगे तो अच्छी तरीके से अपने बालों की जड़ों में ये लग जाएगा। याद रहे, इसे अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगाएं। अगर जहाँ जहाँ आपको लगता है गाइस कि आपका जो ये मिक्सचर है ये कम लगा है, सो आपको इस तरीके से वहाँ पर मांग बना लेनी है एंड then उसे अप्लाई करना है जड़ों में। गाइस, ये आपके असमय होने वाले सफ़ेद बालों को भी दूर करेगा और साथ ही साथ हमारे स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं, दो मुँहे बाल हो जाते हैं, उन्हें भी ये दूर करेगा। गाइस, ये आपके हेयर्स को लॉन्गर एंड थिकर बनाने वाला है, साथ ही साथ ये आपके हेयर की ग्रोथ को फास्टर करेगा। आपके जो बाल झड़ने की प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम्स को ये दूर कर देगा और आपके जो सिर पे गंजापन होता है उस पर भी ये नए बाल गाएगा, आपकी हेयर की ग्रोथ को बढ़ाएगा। अब आपको अपने हेयर्स में अच्छे तरीके से मसाज देनी है। कम से कम ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स इसे अच्छे से अपने हेयर्स में मसाज करें, इससे कि ये आपके हेयर्स में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगा और ये आपकी हेयर ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देगा। ये आपकी हेयर ग्रोथ को डबल तरीके से बढ़ाएगा, डबल स्पीड से बढ़ाएगा, आपके हेयर्स को हेल्दी भी रखेगा।
और गाइस इसका सेकंड फ़ायदा ये भी है, साथ ही साथ आपको आपकी जो आईब्रोज है वहाँ पर भी इसे अप्लाई करना है। बहुत से लोगों की ऐसा होता है, बहुत सी गर्ल्स होती है, बहुत सी वुमेंस लेडीज़ ऐसी होती है जिनकी आईब्रोज बड़ी नहीं होती है, लंबाई नहीं होती है या फिर ग्रो ही नहीं होती। सो आपको इसे इस तरीके से अप्लाई करना है इस वाटर को, ये आपकी आईब्रोज़ को भी ग्रो करेगा। इससे आपकी आईब्रोज़ लंबी और घनी हो जाएंगी। अब आपको अपने बालों को इस तरीके से मोड़ते हुए आपको अपने हेयर में बन बना लेना है, यानी एक जूड़ा बना लेना है अपने हेयर्स को। एंड देन आपको अगर आप इसे मॉर्निंग में अप्लाई कर रहे हो तो आप इसको दो या तीन घंटे बाद वॉश कर लें। गाइस ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होने वाला है, आपकी हेयर की ग्रोथ को ये डबल कर देगा। आप इसे लगाएं एंड अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। सो गाइस फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।